दोस्तों, आज की जो वैकेंसी है वो बंधन बैंक के तरफ से निकाली गई है। दोस्तों, इस बैंक के तरफ से अलग अलग पोस्ट और अलग अलग लोकेशन के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसे आप घर बैठे मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन तरीके से अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों दिए गए इंटरव्यू लोकेशन पर जाके अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। अब कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई प्रोसेस क्या रहने वाला है, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए, ये सारा कुछ आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। बस आपको इस वीडियो को पूरा देखना है और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर प्रतिदिन आपको इसी प्रकार के जॉब से संबंधित वीडियो देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पे जाना होगा और दोस्तों गूगल पे जाके आपको टाइप करना है बंधन बैंक। दोस्तों बंधन बैंक टाइप करने के बाद आपको सर्च करना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कैरियर, इस कैरियर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस कैरियर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो बंधन बैंक की तरफ से जो भी कैरियर का ऑफिशियल वेबसाइट है वह खुल के आपके सामने आ जाएगा। कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों नीचे में जो एक ऑप्शन है प्रोसीड का, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे तो फिर से एक नया सा पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे तीसरे नंबर में जो लिखा गया है रिस्पेक्ट फॉर ऑल, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे तो फिर से एक नया सा पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है आपको ज्वाइन अस नाउ का, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का पेज फिर से आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर दो ऑप्शन है। पहले वाले ऑप्शन पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ ढेर सारा ऑप्शन आपको मिल जाएगा। आप किस क्षेत्र में जॉब ढूंढना चाहते हैं तो आप अपना क्षेत्र सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको बैंकिंग लाइन में लाइन में जाना है तो बैंकिंग सेलेक्ट करना है, आपको आईटी लाइन में जाना है तो आईटी सेलेक्ट करना है, आपको मार्केटिंग लाइन में जाना है तो मार्केट सेलेक्ट करना है, डिजिटल बैंकिंग की तरफ जाना है तो डिजिटल बैंकिंग को सिलेक्ट करना है, फाइनेंस एंड अकाउंट के क्षेत्र में जाना है तो उसको आपको सेलेक्ट करना है। चलिए हम कोई एक सा ऑप्शन आपको सेलेक्ट करके बताते हैं। उसके बाद दोस्तों दूसरा वाला जो ऑप्शन है, यहाँ पे आप अपना लोकेशन ढूंढ सकते हैं, या फिर आप अपना शहर का नाम डाल सकते हैं, या फिर आप अपना राज्य का नाम डाल सकते हैं। दोस्तों कोई एक राज्य का नाम डाल के हम आपको सर्च करके बताते हैं। दोस्तों यहाँ पर राज्य का नाम डालने के बाद यहाँ पर जो कंटिन्यू वाला ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे तो एक फॉर्म खुल के आपके सामने आ जाएगा। कुछ इस प्रकार का फॉर्म खुल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों पहले वाले ऑप्शन पे आपको अपना नाम टाइप करना है, दूसरे वाले ऑप्शन में आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, दोस्तों तीसरा वाला जो ऑप्शन है इसमें आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। दोस्तों चौथा वाला जो ऑप्शन है इस पे आपको करंट पिन कोड डालना है, आप कहाँ पर रहते हैं उस लोकेशन का पिन कोड डालना है। दोस्तों अगला वाला जो ऑप्शन है इस पे लिखा गया है करंट स्टेट, आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं उस राज्य का नाम डालना है, सिटी का नाम डालना है, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपका क्या है वो डालना है, किस साल आपने हाईएस्ट क्वालिफिकेशन पास की वो डालना है। उसके बाद फ्रेशर हैं या फिर आप एक्सपीरियंस वाले हैं उसको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे जो एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा कंटिन्यू पर, इस पे आपको क्लिक करना है। चलिए दोस्तों, अब हम सारा कुछ इसमें भर के आपको कंटिन्यू करके बताते हैं कि आगे आपसे कौन-कौन से चीज़ और मांगे जाएंगे। दोस्तों जैसे ही आप इस कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे एक नया सा पेज खुल के आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको अपना रिज्यूम सेलेक्ट करना है, रिज्यूम अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। दोस्तों ये सारा कुछ डालने के बाद लास्ट में आपको सबमिट करना है। जैसे ही दोस्तों आप सबमिट करेंगे तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर भी इस प्रकार का ग्रीन टिक लग जाएगा। उसके बाद आपका जो फॉर्म है यह इस कंपनी के एचआर तक पहुंच जाएगा। उसके बाद आपको फ़ोन कॉल या फिर ईमेल आईडी के जरिए आपको बता दिया जाएगा कि आपका इंटरव्यू कब और कहां पर लिया जाएगा। तो आप अपना इंटरव्यू देने के लिए उस लोकेशन पर जा सकते हैं।